सच सच में गलत हुआ है, जो जो भी कुछ हुआ वो गलत हुआ है। मेरी एक ही मांग है हाथ जोड़ के कि उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए।
बहुत छोटे छोटे बच्चे हैं, ये अपने उससे कैसे उभर पाएंगे, कैसे निकल पाएंगे, ये कैसे अपने आपको खड़ा कर पाएंगे।
बिल्कुल।
इनको जो भी इस कृत्य में शामिल है उनको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए।
नमस्कार साथियों, इस वक्त मैं बात करूं तो khetadi उपखंड के ग्राम पंचायत babai में इस वक्त मैं मौजूद हूं और जिस प्रकार हम बात करें कि सहायक सांख्यिकी अधिकारी चेतन शर्मा की संदिग्ध अवस्था में जिस प्रकार से उनकी मौत हुई है और परिजन आरोप लगा रहे हैं, जिस प्रकार से आप पिछले दो दिन से देख रहे हैं, पूरा जो परिवार है वो पूरी बातें आपके सामने रख रहे हैं। पूरे घटनाक्रम को लेकर चेतन जी शर्मा जो सांख्यिकी अधिकारी थे, सहायक सांख्यिकी अधिकारी, उनके घर पे हम पहुंचे हैं, उनके भाई हैं, बैठक यहाँ पे चल रही है, बातचीत करेंगे पूरा मामला क्या है, क्या परिवार की मांग है, पूरी बातचीत करें। राम राम।
राम राम जी।
चेतन जी के लागे थे?
चेतन मिश्रा मेरे बड़े भाई हैं, मैं छोटा भाई हूँ, मेरा नाम तनुज मिश्रा है।
जी जी, क्या मामला है, पूरा मामला बताइए हमारे पास।
मामला उनको प्रताड़ित करने का, उनके साथ मार मारपीट करने का, उनके साथ बहुत गलत हुआ है। बहुत पहले भी उनके साथ बहुत बार मारपीट हुई, उसमें उन्होंने एप्लीकेशन भी दी थी लिखित में कि मंजू देवी ने मेरे साथ मारपीट करी है और उनका पूरा वृत्तांत लिख।
ये मंजू देवी कौन थे?
मंजू देवी उनकी सहायक थी कार्यालय में, जो उनके
अच्छा, और वो चेतन जी हैं वो किस पोस्ट पे थे?
वो असिस्टेंट स्टैटिक ऑफिसर सहायक सांख्यिकी अधिकारी सहायक अधिकारी हैं। तो
अच्छा, कितने सालों से वो Jhunjhunu थे?
वो नवंबर 2022 में उनकी ट्रांसफ़र हुआ था यहाँ khetri से, प्रमोशन लेके गए थे वहाँ पे और तब से वो वहाँ पे कार्य कर रहे थे।
जी। हम्म। जी।
तो वहाँ जब वो गए उसके कुछ टाइम तक तो ठीक चला, उसके बाद में उनको प्रताड़ित करना चालू कर दिया, मानसिक रूप से परेशान करना चालू कर दिया।
जी।
वो एकदम सिंपल, एकदम सरल स्वभाव के, एकदम बहुत
ये बातें चेतन जी आपको बताया करते थे कि भाई हम मेरे साथ यहाँ पे मानसिक प्रताड़ना हो रही है, ऐसा कुछ?
बिल्कुल बताया करते थे हमें। हमें भाभी जी और वो शाम को जब बात करते थे हमसे, फ़ोन पे भी बात करते थे, बताते थे कि आज मेरे साथ ये हुआ, आज उन्होंने मेरे को डांटा, आज प्रेशर डाला काम करने पे, काम करते टाइम पे बहुत परेशान किया, ये सब बताया करते थे।
अच्छा, कौन करते थे ये घटनाक्रम उनके साथ?
उनके मंजू देवी, एक प्रीतम और एक ये अजय, सुरेंद्र, ये तीन चार लोग थे जो बहुत परेशान करते थे।
जी।
और जो वहाँ के मैनेजर हैं वो कभी उन्होंने कभी एक्शन नहीं लिया उनके खिलाफ कि कभी प्रताड़ित कर रहे हैं उनको, ध्यान रखे, बेवजह परेशान करते हैं, मानसिक रूप से परेशान करते हैं, तो कभी उन्होंने संज्ञान नहीं लिया उस पर।
हम्म। जी। हम्म, ये वाला घटनाक्रम हुआ है जो अभी बात करें हम, इसमें क्या रहा है, मतलब क्या वजह रही है, क्या मामला?
इसमें क्या रहा है कि वो जब आठ तारीख को मारपीट हुई उनके साथ, उन्होंने पंद्रह तारीख को एप्लीकेशन दी। पंद्रह तारीख को देने के बाद उन चीफ
एप्लीकेशन किन्होंने दी, चेतन जी ने किनको दी?
चेतन मिश्रा ने चीफ साहब को एप्लीकेशन दी लिख के मेरे साथ ये मारपीट हुई है और मैं बहुत परेशान हो चुका हूँ और इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, जो मुझे और भविष्य में कभी इनसे माफ़ी मंगवाई जाए और उनके साथ उचित कार्रवाई की जाए।
हम्म।
तो फिर उसके एवज में चीफ साहब ने उनको चेतन मिश्रा को ही नोटिस दिया और उस नोटिस में लिखा कि भाई आपके साथ ये मारपीट हुई है, आपने एप्लीकेशन दी है और आप मानसिक रूप से बहुत परेशान हो चुके हो, तो आप के साथ जो मारपीट हुई है उसके सबूत और गवाह आप पेश कीजिए तीन दिवस के भीतर, और नहीं तो आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मतलब जो
अच्छा, मतलब चेतन जी मिश्रा है उनके साथ ही तो गलत हुआ है और उनको ही जो चीफ है उन्होंने ये कहा कि भाई आप गवाह हमारे सामने प्रस्तुत कीजिए वरना आपके खिलाफ कार्रवाई होगी।
हाँ। हाँ। हाँ, मतलब जो जो परेशान है, जो पीड़ित है, उसी को ही आप कार्रवाई करने के लिए बोल रहे हो, मतलब समझ में नहीं आया मुझे। जो अपराधी है उनको खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। जब जिस दिन ये घटना है वो तीसरा दिन था, तीन दिवस के भीतर उनको गवाह देने थे।
जी।
तीसरा दिन था, वो सुबह गए, सुबह डेली रूटीन है, भाई साहब भाभी मंदिर जाते हैं, मंदिर जाके फिर वो अपने ऑफिस चले गए। ऑफिस जाने के बाद में उन पे प्रेशर डाला गया, भाई अपने गवाह सबूत पेश कीजिए, करने ही पड़ेंगे।
हम्म।
तो अब भाभी जी उन्होंने कमरे पे किराए पे लेके रहते हैं, वहाँ चले गए। तो वो खाना बना के, डेली का रूटीन है उनका, टिफ़िन बना के लाती हैं, वो टिफ़िन बना के लेके आ रही थी, तो वहाँ उनके साथ मारपीट करी, उनको मतलब बहुत उनको खून भी आ रहे थे।
अच्छा, ये कितनी तारीख की घटना है जो मारपीट वाले?
ये पच्चीस तारीख की सुबह करीब साढ़े दस ग्यारह बजे की घटना है। उस समय पे उनको प्रेशर बनाया, उनको परेशान किया, एप्लीकेशन वापस लो या और तीनों चारों ने मिलके उनको बहुत परेशान किया, मारपीट करी, लात घूसे भी चलाए, जो कि पुलिस ने चेक करे, बॉडी पे निशान देखे, लात घूसे मारे हुए उनके प्राइवेट पार्ट पे भी।
जी। हम्म।
तो फिर उनको अच्छा उनके स्वास्थ्य खराब हो गया, मारपीट करने से वो गिर गए या चोट लगी इंटरनल और उनके ब्लीडिंग चालू हो गई।
जी।
उनको पकड़ के वो ऑटो में डालने लगे, जबकि उनको सूचना भी देनी चाहिए थी, सूचना नहीं दी पत्नी को कि आपके पति की तबीयत खराब हो गई है या ये घटना हुई है।
हम्म। जी।
वो खुद टिफिन लेके डेली आती है, उन्होंने देखा ऑटो में डाल रहे हैं।
अच्छा, टिप्पण देने के लिए आ रहे थे चेतन जी को, तब उनको पता चला, उनको तो कोई जानकारी नहीं दी।
हाँ। तब उनको देख कोई जानकारी नहीं थी, उन्होंने तो ऐसे देखा कि घसीटते हुए मतलब वो उठा के पटक रहे हैं, टोक ऑटो में डाल रहे हैं। तब उन्होंने देखा कि क्या माजरा है, क्या है, तो कुछ नहीं उनको बताया और सीधे अस्पताल ले गए।
हम्म। क्या बताया उनको? उनको क्या बताया गया?
वो उनको तो बताया कि ये इनके तबीयत खराब हो गई। अब वो मारपीट जो हुई वो साफ दिख रही थी, खून आ रहे थे उनके, और वो अस्पताल लेके गए, अस्पताल लेके गए और वो वहाँ अस्पताल में समय ख़राब किया।
हम्म।
अस्पताल में जबकि वहाँ पे सीपीआर चलाते हैं, वो सीपीआर काफ़ी दी गई उनको और उसके भी साक्ष्य हैं मेरे पास।
हम्म। जी।
तो वहाँ से उनको जब बीडीके में ही हमारा ये है कि वो बीडीके में ही उन वो दम तोड़ चुके थे।
अच्छा।
और भाभी जी ने जैसा कि थोड़ा बहुत बताया हमें, अभी तो वो होश उस लायक नहीं है कि वो बता सके पूरी बात।
जी।
वहाँ दम तोड़ चुके थे, उनको वहाँ से जयपुर रेफर कर दिया और जबकि उनको जयपुर
अच्छा, दम उन्होंने बीडीके में तोड़ दिया, फिर जयपुर के लिए रेफर कर दिया।
हाँ, ये हमारी
तो ये कार्रवाई किसने करवाई कि भाई इनको जयपुर रेफर करो?
वहाँ पे वो वो चार पांच स्टाफ और चीफ मैनेजर वहीं थे साथ में बीडीके में, उनको जयपुर रेफर कर दिया ज़बरदस्ती और एम्बुलेंस में डाल के सिर्फ पत्नी और दो छोटे बच्चे हैं उनके, ग्यारह साल का लड़का, आठ साल की बेटी है, उनके साथ एम्बुलेंस में बिठा के रवाना कर दिया।
हम्म। हम्म। बाकी स्टाफ का कोई सदस्य नहीं गया, वो चीफ भी नहीं गए साथ?
कोई भी सदस्य, एक सदस्य मतलब इंसानियत होती सड़क पे चलते हुए आदमी को अपन उठा के डाल देता है, वो तो उनके स्टाफ मेंबर था।
जी।
एक इंसान को कम से कम उनके साथ चीफ मैनेजर की जिम्मेदारी बनती है कि अपने स्टाफ का जब तक वो स्वस्थ नहीं हो जाए ध्यान रखें।
हम्म।
उनको भेज दिया, एसएमएस रेफर कर दिया।
एसएमएस गए सिर्फ जो चेतन जी उनकी धर्मपत्नी और उनके बच्चे।
चेतन जी उनकी धर्मपत्नी और बच्चे गए, फिर हम फिर हमारे रिश्तेदार हैं उनको बुलाया भैया को, वो फिर बाद में साथ में गए उनके।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ उन्होंने ये भी बोला कि ये आप क्या मतलब ये तो दो तीन घंटे पहले ही ख़त्म हो चुके हैं, बॉडी नीली पड़ चुकी थी, ठंडी पड़ चुके थे।
जी।
बच्चे बच्चों ने खुद देखा है, बोले उन्होंने बताया कि पापा की तो पापा तो ठंडे और नीले हो रहे थे, हम एम्बुलेंस में ही, हम तो Jhunjhunu से निकले, रास्ते में हमने देखा।
हम्म। जी।
अब वहीं पे उनको मृत घोषित कर दिया। अब एक
अभी क्या मांग है सर इस पूरे मामले में, जिस प्रकार से आपने घटनाक्रम बताया कि कहीं ना कहीं हम बात करें तो बहुत गलत हुआ उनके साथ, जैसा कि पूरा घटनाक्रम है, अभी परिवारजन है, आप उनके भाई हैं, क्या मांग रखते हैं शासन प्रशासन से सर?
सर बहुत से कैसे उभर पाएंगे, कैसे निकल पाएंगे, ये कैसे अपने आपको खड़ा कर पाएंगे?
बिल्कुल।
इनको जो भी इस कृत्य में शामिल है उनको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, उनको तुरंत निलंबित किया जाना चाहिए। अच्छा, वो वहाँ पे क्षेत्र में है, Jhunjhunu कोतवाली थाने में दर्ज है, एफआईआर हमने दर्ज कराई है, वो जांच को प्रभावित भी कर सकते हैं, उनका तुरंत निलंबन किया जाना चाहिए, वो तुरंत वहाँ से हटाना चाहिए उनको। और हमें उनका निलंबन और उनकी सज़ा हमें चाहिए, हमारी ये मांग है, उनको तुरंत अच्छी कड़ी से कड़ी सज़ा उनको दिलाई जाए।
चेतन जी मिश्रा जी के जो परिवार के सदस्य भी हैं, एक बार इनसे बातचीत करेंगे। जी।
नमस्कार जी, मैं चेतन मिश्रा जी का चाचा हूँ और देखो आज जो परिवार में जो घटना घट रही है बहुत दुखद है।
जी। हम्म।
मैं तो एक ही मांग करता हूँ कि जो जो दोषी है उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए।
जी। क्या लगता है सच में चेतन जी के साथ गलत हुआ सर?
सच सच में गलत हुआ है, जो जो भी कुछ हुआ वो गलत हुआ है। मेरी एक ही मांग है हाथ जोड़ के कि उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए।
अभी पहले आपकी बात होती थी चेतन जी से इसमें?
हाँ, चेतन जी से मेरी बात होती थी जब भी मैं आता हूँ तो मेरी बात होती रहती थी बारह छः महीने में जब मैं फॉरेन रहता हूँ जापान रहता हूँ अभी चार पाँच दिन से आया हूँ मैं यहाँ।
जी। अच्छा इस मामले में कभी बात हुई भाई उनको प्रताड़ित किया जा रहा है डिपो में?
इस इस मामले में बच्चों से बात होती थी तो तो ऐसे कोई मेरे को मैं दूर रहता हूँ इस मेरे को इस, इस, इस चीज़ का इतना नॉलेज नहीं, नहीं होता था। मैं जापान रहता हूँ मैं अभी चार पाँच दिन से इंडिया आया हूँ मैं।
जी जी।
और मैं तो मैं तो मैं तो यही प्रार्थना करूँगा कि इसको मामले को गंभीर रूप से लिया जाए और कड़ी से कड़ी सजा दी जाए उनको।
जी
दूध का दूध पानी का पानी किया जाए।
जी बिल्कुल। हाँ जी। कभी थारकर भी कोई चर्चा होती है कि चेतन जी से कि इस मामले में लेकर कभी कोई ऐसी बातें?
राम राम। हाँ मेरे से तो मैं चेतन जी का ससुर हूँ।
जी।
वो मेरे दामाद थे। और फ़ोन से भाई और वो खुद बात बताया करते थे कि मेरे पास इस तरह से मुझे प्रताड़ित किया जाता है। मैं भी गया हूँ, उनसे मिला हूँ और कहा है उन्हें भाई इस तरह के आप मत करो ऐसा व्यवहार, अधिकारी होकर के ऐसा व्यवहार नहीं करना।
जी। लास्ट टाइम कब बातें हुई थी आपकी उनसे?
उनसे मेरी फ़ोन से बात हुई थी और मेरे जो ससुर, मेरे जो दामाद है, वो अभी एक महीने पहले बातचीत फ़ोन पर हुई थी।
इस मा... कैसे देखते हैं वैसे चेतन जी को मतलब ये परेशान करने का अ, क्यों किया गया उन्होंने इतना बुरा ये करते क्यों किया? चेतन जी कभी ऐसे घटनाक्रम करते भी नहीं थे, वो अपने मस्ती में मस्त रहते थे, जैसा कि आप बता रहे हैं, अपने काम से काम रखते थे, फिर भी क्यों किया गया उनके साथ?
उन्होंने बहुत टाइम काफ़ी समय khetri में भी नौकरी करी, कभी मतलब गांव में किसी से भी आप पूछ सकते हो, हमेशा नमस्कार करके चलने वाले सरल स्वभाव के व्यक्ति रहे। उनके साथ प्रताड़ना करी गई, उनसे मानसिक परेशान किया गया, भोले आदमी को बहुत परेशान किया गया, उनसे पैसों की भी मांग करी गई थी कि भाई अब क्या होता है कि कमज़ोर आदमी को देख के हमेशा हावी हो जाते हैं, कैसे पैसे छीनने हैं, कैसे इनसे मतलब कैसे न कैसे करके इसका नुकसान किया जाए। ये तो अधिकारी को हल्का अधिकारी देख लिया या कैसे देख लिया, वो तो खैर
मतलब ये कह सकते भाई उनका सरल स्वभाव ही उनकी कमजोरी रह गई।
सरल स्वभाव उनकी सबसे बड़ी कमजोरी रह गई कि वो हमेशा मंजू देवी को भी जी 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 कह के पुकारते थे, अपनी बड़ी बहन छोटी बहन जो भी मानो वो मानते थे, पर उन्होंने कभी ऐसा व्यवहार नहीं दिखाया।
जी जी। हालात कुछ ऐसी हो गई है कि छोटे छोटे बच्चों के सर से पिता का साया उठ चुका है। आप कहें तो किनको कहें, मेरा निवेदन रहेगा शासन प्रशासन से और जो भी डिपार्टमेंट के अधिकारी हैं उनसे निवेदन रहेगा कि इस मामले में दूध का दूध और पानी का पानी करें।